Hello friends, once again welcome back. So आज के इस वीडियो में हम REYON से रिलेटेड टॉप थर्टीन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाला है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और देख लेते हैं इन टॉप थर्टीन सेलेक्टेड क्वेश्चंस को। ठीक है, तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम REYON के बारे में जान लेते हैं। REYON क्या है? तो REYON एक रेशा है। REYON क्या है? REYON एक रेशा है जो मानव निर्मित है। ठीक है, जिसको मानव ने बनाया है। मानव निर्मित रेशे को सामूहिक रूप से REYON कहा जाता है। ठीक है, और REYON का शाब्दिक अर्थ होता है, REYON का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो सूर्य की किरणों का परावर्तन। ये भी आ, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि REYON का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो REYON का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? सूर्य की किरणों का परावर्तन। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। आजकल REYON का निर्माण किया जाता है किस विधि से? ये कुछ विधियां हैं REYON निर्माण की। ठीक है, ये चारों विधियां ही REYON निर्माण की विधियां हैं। ठीक है, इन्हीं विधियों से REYON का निर्माण होता है। ठीक है, तो देख लेते हैं, इसमें ऑप्शन दिया है कि कुप्रामोनियम विधि से आजकल REYON प्रेजेंट टाइम में REYON का निर्माण किस विधि से होता है? क्वेश्चन का सेंस यही कह रहा है। तो पहला ऑप्शन है कुप्रामोनियम विधि से, दूसरा ऑप्शन है नाइट्रोसेल्यूलोज विधि से, तीसरा ऑप्शन है विस्कोस विधि से और चौथा ऑप्शन है एसीटेट सेल्यूलोज विधि से। ठीक है, ये तीनों ही महंगे महंगे महंगी विधियां हैं। ठीक है, तो इससे धीरे धीरे इनका थोड़ा सा प्रचलन आजकल कम हो गया है। तो सबसे ज़्यादा आजकल REYON का निर्माण विस्कोस विधि से होता है। तो आपका तीसरा ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे देख लेते हैं। नाइट्रोसेल्यूलोज विधि द्वारा REYON, ठीक है, REYON, यहाँ पर थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, ठीक है, कह रहा है कि नाइट्रोसेल्यूलोज विधि द्वारा REYON निर्माण में रुई की पट्टियों की प्रतिक्रिया कराई जाती है। ठीक है, नाइट्रोसेल्यूलोज विधि में रुई की पट्टियों को लेकर और उस पर कुछ रासायनिक तत्व डालकर उसको घोल बनाया जाता है, फिर उसको स्पिनरेट के द्वारा स्पिनरेट के छिद्रों से गुजारा जाता है। तो इस तरह REYON का फाइबर प्राप्त होता है। तो वही कह रहा है कि नाइट्रोसेल्यूलोज विधि द्वारा REYON निर्माण में रुई की पट्टियों की प्रतिक्रिया कराई जाती है, किस तत्व से कराई जाती है? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल से, दूसरा ऑप्शन है सोडा ऐश तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड से, तीसरा ऑप्शन है केवल सोडियम हाइड्रोक्साइड से, चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी से। ठीक है, तो इसमें आपका इसमें आपका जो ऑप्शन है वो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल से कपास की कपास की पट्टियों की प्रतिक्रिया कराई जाती है, ठीक है। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसमें आपका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं अब तीसरा क्वेश्चन। कह रहा है कुप्रामोनियम विधि द्वारा REYON निर्माण में, कुप्रामोनियम विधि द्वारा REYON निर्माण में रुई की पट्टियों को सोडा ऐश तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उबालकर ब्लीच कराया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो कुप्रामोनियम विधि द्वारा, कुप्रामोनियम विधि द्वारा REYON निर्माण में रुई की पट्टियों को सोडा ऐश तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उबालकर ब्लीच कराया जाता है। किससे कराया जाता है? तो पहला ऑप्शन है क्लोरीन से, दूसरा ऑप्शन है हाइड्रोजन पराक्साइड से, तीसरा ऑप्शन है ब्लीचिंग पाउडर से और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी से। तो इसमें आपका जो पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। क्लोरीन से ब्लीचिंग का कार्य पूर्ण किया जाता है, ठीक है, कुप्रामोनियम विधि में। तो अब अगला क्वेश्चन है REYON. REYON का शाब्दिक अर्थ है, ठीक है, हमने पहले भी बताया है, आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा। REYON का शाब्दिक अर्थ है सूर्य की किरणों का विकिरण, दूसरा ऑप्शन है सूर्य की किरणों का अपवर्तन, तीसरा ऑप्शन है सूर्य की किरणों का परावर्तन और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, सूर्य की किरणों का परावर्तन। ये REYON का शाब्दिक अर्थ है। अगला क्वेश्चन है सूक्ष्मदर्शी से देखने पर, सूक्ष्मदर्शी से देखने पर REYON, ठीक है, REYON का अनुप्रस्थ काट दिखाई देता है, REYON का अनुप्रस्थ काट दिखाई देता है। कह रहा है सूक्ष्मदर्शी पर देखने पर REYON का अनुप्रस्थ काट दिखाई देता है। तो पहला ऑप्शन है ऐठे हुए रिबन के समान, ऐठे हुए रिबन के समान। दूसरा ऑप्शन है सीधी सीढ़ी के समान, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया, सीढ़ी के समान, खोखली नली के समान। दूसरा ऑप्शन है पतली धारियों वाली छड़ के समान और चौथा ऑप्शन है सीढ़ी के समान। तो इसमें से आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। सूक्ष्मदर्शी से देखने पर REYON का अनुप्रस्थ काट पतली धारियों वाली छड़ के समान दिखाई देता है, ठीक है। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, REYON के रेशे का व्यास निर्भर करता है, ठीक है, REYON के रेशे का व्यास निर्भर करता है कोलाइडल घोल पर, दूसरा ऑप्शन है कच्ची सामग्री पर, तीसरा ऑप्शन है स्पिनरेट के छिद्रों पर और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त सभी पर। तो इसमें आपका जो तीसरा है वो करेक्ट हो जाएगा। स्पिनरेट के छिद्रों पर रेयान के रेशे का व्यास निर्भर करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, रेयान वस्त्रों में प्रतिस्कंदता पाई जाती है। रेयान वस्त्रों में प्रतिस्कंदता पाई जाती है। ऊन से अधिक, रेशम से अधिक, ऊन व रेशम से कम, नायलॉन से अधिक। तो इसमें आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऊन व रेशम से कम रेयान में प्रतिस्कंदता पाई जाती है। प्रतिस्कंद स्कंदता क्या है? तो इलास्टिसिटी, ठीक है, इलास्टिसिटी को प्रतिस्कंदता कहते हैं, ठीक है। प्रतिस्कंदता वह गुण है ये जो जो क्या करता है, आ, कितना हो खींचा या ताना जाए कपड़ा खींच जाता है और फिर छोड़ने पर अपने पुनः आकृति को ग्रहण कर लेता है, ठीक है। तो यही प्रतिस्कंदता का गुण होता है कपड़ों में, जो रेयान में ऊन व रेशम से कम पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, रेयान की खोज हुई थी, रेयान की खोज कब हुई थी? तो रेयान की खोज कह, कह रहा है, ऑप्शन दे रहा है सत्रहवीं शताब्दी में और सोलहवीं शताब्दी में, उन्नीसवीं शताब्दी में, बीसवीं शताब्दी में। तो आपका जो थर्ड ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। उन्नीसवीं शताब्दी में रेयान की खोज हुई थी, ठीक है। और आपका नौवां क्वेश्चन है, देख लेते हैं इसको। कृत्रिम रेशम कहा जाता है, कृत्रिम रेशम कहा जाता है किसको? तो पहला ऑप्शन है रेयान को, दूसरा ऑप्शन है नायलॉन को, तीसरा ऑप्शन है लीनन को, सॉरी चौथा ऑप्शन है ऊन को। तो इसमें से आपका जो पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, लीनन को कृत्रिम रेशम कहा जाता है, ठीक है। रेयान के जो भी वस्त्र बनते हैं वो रेशम के समान दिखाई देते हैं, ठीक है, रेशम के समान दिखाई देते हैं, रेशम नहीं होते हैं, इसलिए उनको कृत्रिम रेशम कहा जाता है, ठीक है। तो कृत्रिम रेशम किसको कहा जाता है? तो रेयान को कृत्रिम रेशम कहा जाता है। अगला ऑप्शन, अगला क्वेश्चन है, भीगने के पश्चात रेयान की मजबूती, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक, भीगने के पश्चात रेयान की मजबूती बढ़ जाती है। कितनी बढ़ती है? तो प, क्या होती है? कह रहा है कि मजबूती बढ़ जाती है कि घट जाती है, ऑप्शन दिया है, देख लीजिए। पहला ऑप्शन है पच्चीस तीस परसेंट तक बढ़ जाती है। भीगने के पश्चात क्या होता है, रेयान की मजबूती क्या होती है, तो पच्चीस तीस परसेंट तक बढ़ जाती है, पच्चीस तीस परसेंट तक घट जाती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से आपका जो दूसरा ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, 25-30% तक घट जाती है, ठीक है। वैसे सेवेंटी परसेंट जब जब भीगता है, जब नमी पड़ता है REYON पे, तो सेवेंटी परसेंट वो उसके ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। उसकी मजबूती सेवेंटी परसेंट तक घट जाती है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में दिया पच्चीस तीस परसेंट, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस तीस परसेंट तक ये घट जाती है। सेवेंटी परसेंट नमी वाले जगहों पे रखने पे REYON ख़राब हो जाता है, मतलब ख़राब होने की उसकी संभावना रहती है। अगला क्वेश्चन है, REYON की खोज सर्वप्रथम किसने, कब और किसने की, ठीक है। यहाँ पे भी थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पे हुक रहना चाहिए, ठीक है, रॉबर्ट हुक, तो हक हो गया है, तो इसको आप लोग देख लीजिएगा। REYON की खोज सर्वप्रथम कब और किसने की, तो पहला ऑप्शन है सोलह सौ चौंसठ में, ठीक है, सोलह सौ चौंसठ में रॉबर्ट हुक ने, सत्रह सौ चौंसठ में वाटसन ने, सोलह सौ पैंसठ में लेबार्थ ने और सत्रह सौ पचहत्तर में निकिल एवं डार्सी ने। तो इसमें से जो आपका पहला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। REYON की सर्वप्रथम खोज सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने किया था, ठीक है। अगला है, रेशम के कीड़े के मुख्य ग्रंथियों के दो छिद्रों से निकलने वाले स्राव बनते हैं, यह कहलाते हैं। मतलब ये स्राव का नाम पूछ रहा है, ठीक है, वो स्राव क्या होता है। तो पहला ऑप्शन है सेल्यूलोज एवं मोम, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे रेशम से एक ये क्वेश्चन आ गया है, ठीक है, तो इसको भी कर लेते हैं। उसमें क्या है, रेशम के कीड़े के मुख्य ग्रंथियों के दो छिद्रों से निकलने वाले स्राव से बनते हैं, यह स्राव कहलाता है सेल्यूलोज एवं मोम, पैक्टिन एवं ग्लूटिन, सेरेसिन एवं फाइब्रिन, और चौथा ऑप्शन है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें तीसरा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, सेरेसिन एवं फाइब्रिन, ठीक है। अब है नाइट्रोसेल्यूलोज विधि द्वारा रेशा निर्मित करने का प्रथम श्रेय किसे जाता है, तो दिया है वाटसन को, दूसरा ऑप्शन है काउंट हिलेरी डी चार्डनेट को, चौथा ऑप्शन है रॉबर्ट हुक को, सॉरी तीसरा ऑप्शन है रॉबर्ट हुक को, और चौथा ऑप्शन है वेलेस एच कैरोथर्स को, ठीक है। तो इसमें से आपका दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नाइट्रोसेल्यूलोज विधि द्वारा रेशा निर्मित करने का प्रथम श्रेय काउंट हिलेरी डी चार्डनेट को जाता है और इन्हीं को REYON का फादर भी कहा जाता है। REYON का father count Hilary de Chardonnet को भी कहा जाता है, को ही कहा जाता है, ठीक है। अगला देख लेते हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहिएगा। थैंक यू, आपका सेशन यहीं पे समाप्त होता है। Thank you very very much.